अपने सुना होगा कि भारत ने पिछले सब्टा 400 बिलियन डॉलर यानि 30 लाग करोड रुपिये के एक्सपोर्ट का टार्गेट हासिल किया है पहली बार सुनने में लगता है कि ये अर्थ व्यवस्ता से जुड़ी बात है लेकिन ये अर्थ व्यवस्ता से भी ज़्यादा भारत के सामर्थ भारत के पोटेंशल से जुड़ी बात है एक समय में भारत से एक्सपोर्ट का आंकड़ा कभी 100 बिलियन कभी 1.500 बिलियन कभी 200 बिलियन तक हुआ करता था अब आज भारत 400 बिलियन डॉलर पर पहुँश गया है इसका एक मतलब ये कि दुनिया भर में भारत में बनी चीजों की डिमान बढ़ रही है दुसरा मतलब ये कि भारत की सप्लाई चेहन दिनों दिन और मजबुत हो रही है और इसका एक बहुत बड़ा संदेश भी है देश विराड कदम कब उठाता है जब सपनों से बड़े संकल्प होते है जब संकल्पों के लिए दिन रात इमानदारी से प्रयास होता है तो वो संकल्प सिद्ध भी होते हैं और आप देखिए किसी व्यक्ति के जीवन में भी तो ऐसा ही होता है जब किसी के संकल्प, उसके प्रयास, उसके सपनों से भी बड़े हो जाते हैं तो सफलता उसके पास खुद चल करके आती है साथियों, देश के कोने कोने से नएने प्रोडक्ट जब विदेश जा रहे हैं असम के हैला कांडी के लेधर प्रोडक्ट हो या उस्मानाबाद के हैंलूम प्रोडेक्ट बिजापूर की फल सभियां हो और चंदौली का ब्लैक राइस सबको एक्सपर्ट बढ़ रहा है अब आपको लदाग की विश्व परसीत एप्रिकॉट दुबै में भी मिलेगी और सौधी अरब में तमिलाडू से भेजे गए केले में लेंगे और सबसे बड़ी बात ये है कि नए नए प्रोडक्स नए देशों को भेज दे जा रहे हैं जैसे हिमाचल उतराखन में पैदा हुए मिलेट्स मोटे अनाज की पहली खेप डेनमार को निर्याद की गई आंद्र प्रदेश के कृष्णा और चितुर जिले के बंगन पनली और सुवन रेखा आम दक्षिन कोरिया को निर्याद की गई जै त्रिपुरा से ताजा कढ़ल हवाई रास्ते से लंदन निर्याद की गई जै और तो और पहली बार नागा लेंड की राजा मिर्च को लंदन बेजा गया इसी तरह भालिया ग्यहों की पहली खेप गुजराद से केनिया और सिलंका निर्याद की गई यानि अब आप दूसरे देशों में जाएंगे तो मेडिंग इंडिया प्रोड़क्स पहले की तुलना में कहीं जादा नजर आएंगे साथियों यह लिस्ट बहुत लंबी है अब जितनी लंबी यह लिस्ट है उतनी बड़ी मेक इंडिया की ताकत है उतना ही विराट भारत का सामर्थ है और सामर्थ का अधार है हमारे किसान हमारे कारिगर हमारे बुनकर हमारे इंजीनियर हमारे लगू उद्यमी हमारा MSME सेक्टर धेर सारे अलग-अलग प्रोफेशन के लोग यह सब इसकी सच्ची ताकत है इनकी महनत से ही 400 बिलियन डालर के एक्सपोर्ट का लक्ष प्राप्त हो सका है और मुझे खुसी है कि भारत के लोगों का इस सामर्थ अब दुनिया के कौने कौने में नए बाजारों में पहुँच रहा है जब एक एक भारत वासी लोकल के लिए वोकल होता है तब लोकल को गलोबल होते देर नहीं लगती है आईए लोकल को गलोबल बनाएं और हमारे उत्पादों की प्रतिश्टा को और बढ़ाएं साथियों मन की बात के स्रोताओं को ये जानकर भी अच्छा लगेगा कि गरेलु स्तर पर भी हमारे लगू उद्यमियों की सफलता हमें गर्व से भरने वाली है आज हमारे लगू उद्यमियों सरकारी खरिद में गवर्न्मेंट इ-marketplace यानि जेम के माद्यम से बड़ी भागीदारी निभा रहे हैं टेक्नोलोजी के माद्यम से बहुत ही ट्रांस्परेंट व्यवस्ता विक्सित की गई हैं पिछले एक साल में जेम पॉर्टल के जरिये सरकार ने एक लाग करोड रुपे से जादा की चीजें खरिदी हैं देश के कोने कोने से करीब करीब सबाल लाख लगू देमियों छोटे दुकानदारों ने अपना सामान सरकार को सीधे बेचा है एक जमाना था जब बड़ी कमपनियां ही सरकार को सामान बेच पाती थी लेकिन अब देश बदल रहा है पुरानी व्यवस्ताएं भी बदल रही है अब छोटे से छोटा दुकानदार भी जेम पॉर्टल पर सरकार को अपना सामान बेच सकता है यही तो नए भारत है यह न केवल बड़े सपने देखता है बलकि उस लक्ष तक पहुंचेने का साहस भी दिखाता है जहां पहले कोई नहीं पहुंचा है इसी साहस के दम पर हम सभी भारती मिलकर आत्मन निर्भर भारत का सप्राभी जरूर पूरा करेंगे मेरे पहरे देश सवासियों हाली में हुए पदम सम्मान समारों में आपने बाबा सिवानन जी को जरूर देखा होगा 126 साल के बुजूर की फूर्ती देखकर मेरी तरह हर कोई हरान हो गया होगा और मैंने देखा पलक जफकते ही वो नंदी मुद्रा में पणाम करने लगे मैंने भी बाबा शिवानन जी को जुक कर बार बार पणाम किया 126 वर्स की आयू और बाबा शिवानन की फिटनेस दोनों आज देश में चर्चा का विशय है मैंने सोस्यल मीडिया पर कई लोगों का कमेंट देखा कि बाबा शिवानन अपनी उम्र से चार गुना कम आयू से भी ज़्यादा फिट है वाकई बाबा शिवानन का जीवन हम सभी को प्रेजित करने वादा है मैं उनकी दिर्ग आयो की कामना करता हूँ उनमें योग के प्रती एक पैशन है और वे बहुत हेल्दी लाइफटाइल जीते हैं हमारी संस्कृति में सब को सौ वर्स के स्वस्त जीवन की शुबकामनाई दी जाती हैं हम साथ एप्रेल को विश्व स्वास्त दिवस मनाएंगे आज पुरे विश्व में हेल्थ को लेकर भारतिय चिंतन चाहे वो योग हो या आयुरुवेद इसके प्रती रुजान बढ़ता जा रहा है अभी आपने देखा होगा कि पिछले ही सप्ता कतर में एक योग कारिकम का आयुजर गिया गया इसमें 114 देशों के नागरीकों ने हिस्सा लेकर एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया इसी तरह से आयुजर इंडस्ट्री का बाजार भी लगातार बड़ा हो रहा है छे साथ पहले आयुजर से जुड़ी दवाईयों का बाजार 22,000 करोड रुपिय के आसपास का था आज आयुज मैनुफेक्टरिंग इंडस्ट्री एक लाग 40,000 करोड रुपिय के आसपास पहुँच रही है यानि इस ख्षेत्र में संभावनाय लगातार बढ़ रही है स्टार्ट अप वर्ल में भी आयुज आकर्षन का विशे बनता जा रहा है साथ क्यों हेल्ट सेक्टर के दूसरे स्टार्ट अप्स पर तो मैं पहले भी कई बार बात कर चुका हूँ लेकिन इस बार आयुज स्टार्ट अप्स पर आपसे विशेश तोर पर बात करूँगा एक स्टार्ट अप है कपीवा इसके नाम में ही इसका मतलब छिपा है इसमें क क का मतलब है कफ पी का मतलब है पित और वा का मतलब है वाप यह स्टार्ट अप हमारी परंपराओं के मताबिक हेल्दी इटिंग हैबिट्स पर आधारित है एक और स्टार्ट अप निरोग स्ट्रीट भी है आयुरुवेद हेल्थ केर इकोसिस्टिम में एक अनूठा कंसेप्ट है इसका टेक्नोलोजी डिवन प्लेट्फोर्म दुनिया भर के आयुरुवेदा डॉक्टर्स को सीधे लोगों से जोडता है पचास हजार से अधिक प्रेक्टिशनर्स इससे जुड़े हुए हैं इसी तरह आत्रे इनोवेशन एक हेल्थ केर टेक्नोलोजी स्टार्टप है जो होलिस्टिक वैलनेस के ख्षितर में काम कर रहा है इक जोरियल ने नकेवल अस्वगंधा के उप्योग को लेकर जागरुपता फैलाई है बलकि टॉप क्वालिटी प्रोड़क्शन प्रोसेस पर भी बड़ी मात्रा में निवेश किया है क्योर वेदा ने जड़ी भुटियों के आधुनिक शोध और परमपरिक ज्यान के संगम से होलिस्टिक लाइप के लिए डायेटरी सप्लिमेंट्स का निर्मार किया है साथियों अभी तो मैंने कुछ ही नाम गिनाए हैं ये लिस्ट बहुत लंबी है ये भारत के युवा उद्धमियों और भारत में बन रही नई संभावनाओं का पती है मेरा हेल्थ सेक्टर के स्टार्ट अपस और विशेशकर आयू स्टार्ट अपसे एक आगरह भी है आप ऑनलाइन जो भी पॉर्टल बनाते हैं जो भी कंटेंट क्रियेट करते हैं वो सयुक्त राष्ट्च द्वारा मन्यता प्राप्त सभी भाशाओं में भी बनाने का प्रयास करें डुनिया में भहुत सारे ऐसे देश हैं ज想包 अंगरेजी नहीं इतनी बोली जाती हैं और नहीं इतनी समझी जाती हैं ऐसे देशों को भी ध्यान में रखकर अपनी जानकरी का प्रचार प्रसार करें। मुझे विश्वास हैं भारत के आयू स्टार्ट अप्स बहतर क्वालिटी के प्रोडक्स के साथ जल्द ही दुनिया भर में च्छा जाएंगे। साथियों स्वास्थका सीधा समंद स्वच्छता से भी जुड़ा है। मन की बात में हम हमेशा स्वच्छता के आग्रईयों के प्रहासों को जरूर बताते हैं। ऐसे ही एक स्वच्छा ग्रईय हैं चंद्रकिशोर पाटिल जी। ये महराष्टर में नासिक में रहते हैं। चंद्रकिसोर जी का स्वच्थता को लेकर संकल्प बहुत गहरा है। वो गोदावरी नदी के पास खड़े रहते हैं और लोगों को लगातार नदी में कुडा कच्रा नव फैकने के लिए प्रेरित करते हैं। उन्हें कोई ऐसा करता दिखता है तो तुरंत उसे मना करते हैं। इस काम में चंद्रकिसोर जी अपना काफी समय खर्च करते हैं। शाम तक उनके पास ऐसी चीजों का धेर लग जाता है जो लोग नदी में फैकने के लिए लाए होते हैं। चंद्रकिसोर जी का ये प्रयास जागुरुकता भी बढ़ाता है और प्रेरिना भी देता है। इसी तरह एक और स्वच्छाग रही हैं ओडिसा में पुरी के राहुल महराणा। राहुल हर अभीवार को सुबह सुबह पुरी में तिर्थ स्थरों के पास जाते हैं और वहाँ प्लास्टिक कच्रा साप करते हैं। वो अब तक सेंकडो, किलो, प्लास्टिक कच्रा और गंदकी साप कर चुके हैं। पुरी के राहुल हो या नाशिक के चंदर किशोर। ये हम सब को बहुत कुछ सिखाते हैं। नागरी के तौर पर हम अपने कर्तवियों को निभाएं। चाहे स्वच्चता हो, पोशन हो या फिर टिका करण। इन सारे प्रयासों से भी स्वस्त रहने में मदद मिलती हैं। मेरे प्यारे देश्वाचियों, आईए। बात करते हैं किरला के मुपट्टम स्री नारायनन जी की। उन्होंने एक प्रोजेक्ट की शुरुआत की हैं। जिसका नाम है पॉड्स फर वाटर अफ लाइफ। आप जब इस प्रोजेक्ट के बारे में जानोगे, तो सोचेंगे कि क्या कमाल का काम है। साथियों, मुपट्टम स्री नारायन जी, गर्मी के दोरान पशू पक्षियों को पानी की दिक्कत ना हो। इसके लिए मिट्टी के बरतन भाटने का अभ्यान चला रहे हैं। गर्मीयों में वो पशू पक्षियों की इस परिशानी को देखकर, खुद भी परिशान हो उड़ते थे। फिर उन्होंने सोचा कि क्योंनवा खुद ही मिट्टी के बरतन भाटने शुरू कर दें, तकि दूसरों के पास उन बरतनों में सिर्फ पानी भरने का ही काम रहें। आप हैरान रह जाएंगे कि नारायन जी द्वारा बाटे गए बरतनों का आंकड़ा एक लाग को पार करने जा रहा है। अपने अभियान में एक लाखवा बरतन वो गांदी जी द्वारा स्थापीत साबर्मती आस्रम में दान करेंगे। अजब गर्मी के मौसम ने दस्तक दे दी हैं तो नारायन जी का यह काम हम सब को जरूर प्रेलिद करेंगा और हम भी इस गर्मी में हमारे पशू पक्षी मित्रों के लिए पानी की व्यवस्था करेंगे। साथियों मैं मन की बात के स्रोताओं से भी आगर करूँगा कि हम अपने संकल्पों को फिर से दोर आएं। पानी की एक-एक बुंद बचाने के लिए हम जो भी कुछ कर सकते हैं वो हमें जरूर करना चाहिए। इसके अलावा पानी की री-साइकलिंग पर भी हमें उतना ही जोर देते रहना है। घर में इस्तिमाल किया हो जो पानी गमलों में काम आ सकता है, गार्णिंग में काम आ सकता है, वो जरूर दोबारा इस्तिमाल किया जाना चाहिए। थोड़े से प्रयास से आप अपने घर में ऐसी व्यवस्थाइं बना सकते हैं रहिमदाज जी सद्यों पहले कुछ मकसद से ही कहकर गए है कि रहिमन पानी राखिये बिन पानी सबसुन और पानी बचाने के इस काम में मुझे बच्चों से भावत उमीद है स्वच्चता को जैसे हमारे बच्चों ने अंदोरन बनाया वैसे ही वो वाटर वारियर बनकर पानी बचाने में मदद कर सकते हैं साथियों हमारे देश में जल सवरक्षन जल स्तोतों की सुरक्षा सद्यों से समाज के स्वभाव का हिस्सा रहा है मुझे खुशी है कि देश में बहुत से लोगों ने बॉर्टर कंजर्वेशन को लाइप मिशन ही बना दिया है जैसे चैन्ने के एक साती है अरुन कृष्ण मुर्ती जी अरुन जी अपने इलाके में तालाबों और जीलों को साब करने का अभियान चला रहे है उन्होंने एक सो पचास से जादा तालाबों जीलों की साब सफाई की जिम्मेदारी उठाई और उसे सभलता के साथ पूरा किया इसी तरह महाराष्टर के एक साथ ही रोहन काले है रोहन पैसे से एक HR प्रोफेशनल है वो महाराष्टर के सेंक्रो स्टेपवेल्स यानि सीडी वाले पुराने कुवां के सरवक्षन की मुहिम चला रहे हैं इन में से कई कुई तो सेंक्रो साल पुराने होते हैं और हमारी विरासर का हिस्सा होते हैं सिगंद्राबाद में बंसिलाल पेट कुवां एक ऐसा ही स्टेपवेल है बरसों की उपिक्षा की कारण इस स्टेपवेल मिट्टी और कच्रे से ढंग गया था लेकिन अब वहां इस स्टेपवेल को पुनरजीवित करने का भियान जन भागी दर्शे शुरू हुआ है साथियों मैं तो उस राज्य से आता हूँ जहाँ पानी की हमेशा बहुत कमी रही है गुजरात में इस स्टेपवेल को भाव कहते हैं गुजरात जैसे राज्य में भाव की बड़ी भूमी का रही है इन कुओं या बावडियों के सवरक्षन के लिए जल्मंदिर योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निवाई पुड़े गुजरात में अनेकों बावडियों को पुनरजीवित किया गया इससे इन इलाकों में वाटर लिवल को बढ़ाने में भी काफी मदद मिली ऐसे ही अभियान आप भी स्थानिय स्थर पर चला सकते हैं चेक्डम बनाने हो रेन वोटर हार्वेस्टिंग हो इसमें इंडिविजल प्रयास भी एहम है और कलेक्टिव एफर्ट भी ज़रूरी है जैसे आज़ादी के अमरुत महसों में हमारे देश के हर जिले में कम से कम 75 अमरुत सरोवर बनाए जा सकते हैं कुछ पुराने सरोवरों को सुधारा जा सकता है कुछ नए सरोवर बनाए जा सकते हैं मुझे विश्वास हैं, आप इस दिशा में कुछ न कुछ प्रयास जरूर करेंगे, मेरे प्यारे देश्वासियों, मन की बात, उसकी एक खुबशूरती ये भी है, कि मुझे आपके संदेश, बहुत सी भाशाओं, बहुत सी बोलियों में मिलते हैं, कई लोग माई गौव पर अड़ियों मेसेज भी भेजते हैं, भारत की संस्कृती, हमारी भाशाओं, हमारी बोलियां, हमारे रहेंसें, खान पान का विस्तार, ये सारी भी विविदिताएं, हमारी बहुत बड़ी ताकत है, पूरब से पस्चिम तक, उत्तर से दक्षिन तक, भारत को यही विविदिता एक करके रखती हैं, एक भारत स्रेश्ट भारत बनाती हैं, इसमें भी हमारे एतिहासिक स्थलों और पावरानिक कथाओं, दोनों का बहुत योगदान होता है, आप सोच रहे होंगे, कि ये बात मैं अभी आपसे क्यों कर रहा हूँ, इसकी वज़ा है माधवपूर मेला, माधवपूर मेला कहां लगता है, क्यों लगता है, कैसे ये भारत के विविदिता से जुड़ा है, ये जानना मन की बात के सुरुताओं को बहुत इंट्रेस्टिंग रगेगा, साथियों, माधवपूर मेला, गुजरात के पोरबंदर में, समंदर के पास माधवपूर गाउं में लगता है, लेकिन इसका हिंदुस्तान के पुर्वी छोर से भी नाता जुड़ता है, आप सोच रहे होंगे, कि ऐसा कैसे संबभव है, तो इसका भी उत्तर एक पौरानी क अथा से ही मिलता है, कहा जाता है कि हजारों वर्ष पुर्व, भगवान स्री कृष्ण का विवा, नौर्थ इसकी राजकुमारी, रुक्मनी से हुआ था, ये विवा, पोर मंदर के माधवपूर में संपन हुआ था, और उसी विवा के प्रतिक के रुप में, आज भी, वहा माधवपूर मेला लगता है, इस्ट और वेश्ट का ये गहरा नाता हमारी धरोहर है, समय के साथ, अब लोगों के प्रयात से, माधवपूर मेले में, नई नई चीजे भी जूड रही हैं, हमारे हाँ, कन्या पक्ष को घराती कहा जाता है, और इस मेले में, अब नौर्थ इश्ट से बहुत से घराती भी आने लगे हैं, एक सब्ताह तक चलने वाले माधवपूर मेले में, नौर्थ इश्ट के सभी राज्यों के आर्टिस्ट पहुंचते हैं, हैंडिक्राप से जुड़े कलाकार पहुंचते हैं, और इस मेले की रौनक को चार चान लग जाते हैं, एक सब्ताह तक भारत के पूरब और पश्चिम के संस्कृतिकों का इमेल, ये माधवपूर मेला, एक भारत, स्रेश्ट भारत की बहुत सुन्दर मिसाल बना रहा है, मेरा आप से आगरह हैं, आप भी इस मेले के बारे में पढ़ें और जानें, मेरे पैरे देश्वासियों, देश में आजहादी का अमरुत महोत्सव, अब जन भागेदारी की नई मिसाल बन रहा है, कुछ दिन पहले 23 मार्च को सहीद दिवस पर देश के अलग-अलग कौने में अनेत समारो हुए, देश ने अपनी आजहादी के नायक नाइकाओं को य इसी दिन मुझे कोलकता के विक्टोरिया मेमोरियल में विपलवी भारत गैलेरी के लोकारपन का भी अवसर मिला, भारत के वीर करांतिकारियों को सरदानली देने के लिए ये अपने आप में बहुत ही अनूठी गैलरी है, यदि अवसर मिले तो आप इसे देखने जरूर ज महने में हम दो महान विपृतियों की जैनती भी मनाएंगे, इन दोनों ने ही भारतिय समाज पर अपना गहरा प्रभाव छोड़ा है।